देखिए, फतवे का मतलब है एक रिलीजियस ओपिनियन कि अगर हम मानेंगे तो वो मज़हब के दायरे में आ जाएगा, नहीं मानेंगे तो वो थोड़ा सा अलग हट जाएगा। ऊपर से मौलाना लोग जो हैं वो आए दिन दारुल उलूम के जो दारुल इफ्ता से ये रोज़ाना फतवों की जो झड़ी लग गई है, तो इसने मुस्लिम औरतों का जीना जो है वो बहुत ज़्यादा दुश्वार कर दिया है। हर औरत जो है आज इतनी ज़्यादा परेशान है कि वो खाना कैसे खाएगी, क्या खाएगी, क्या करेगी, बाहर कैसे निकलेगी, अपने घर को कैसे मैनेज करेगी। आज महंगाई का इतना टाइम है, इतनी ज़्यादा परेशानी है कि एक आदमी के कमाने से घर का पूरा नहीं हो सकता, उसको बाहर निकल के काम करना ही है। लेकिन मौलानाओं ने इतना शिकंजा टाइट कर दिया कि वो घर से बाहर निकलते हुए दस बार सोचती है जाऊँ या ना जाऊँ। घर में भूखों मरने की नौबत आ रही है। इस बात से इन मुफ्तियों को, मौलानाओं को कोई लेना देना नहीं है, उन्हें सिर्फ और सिर्फ फतवे जारी करना है। कभी ये मुस्लिम औरतों के खाने पीने को लेकर के फतवे जारी करते रहते हैं, उनके पहनावे को लेकर के फतवे जारी करते रहते हैं, वो कैसे रहेंगी, कैसे अपने आप को मेंटेन करेंगी, इसको लेकर के फतवे जारी करते हैं। लेकिन कभी ये पुरुषों के लिए कोई फतवा जारी नहीं करते कि पुरुष जो है वो घर में कैसे रहेगा, पुरुष घर से बाहर कैसे निकलेगा, पुरुष जो है दूसरे जब लोगों से मिलेगा तो उसका क्या एटीट्यूड होना चाहिए, पुलिस पुरुष जो है वो जब वो किसी दूसरे समारोह में जाएगा तो वहाँ उसका क्या एटीट्यूड होना चाहिए। कभी इस बात के लिए कोई फतवा जारी नहीं होता। आप पुलिस स्टेशन में जाकर के देखिए, तमाम किस्से जो हैं आपको डोमेस्टिक वायलेंस के मिलेंगे। अगर ये लोग नारी के बजाय, महिलाओं के बजाय मुस्लिम पुरुषों के लिए फतवे जारी करना शुरू कर दे तो शायद समाज की स्थिति कुछ बेहतर हो जाएगी। देखिए, ये बिल्कुल इस्लाम के अपोजिट जाकर के काम कर रहे हैं। तो अगर हमारी नियत में खराबी है और हमारी नज़र में खोट है और हमारी गंदी जहनियत है तो मसला वहाँ पेश आएगा। उस उसके लिए नहीं आपने फतवा जारी किया कि पुरुष जो है वो अपनी निगाह साफ रखेगा, पुरुष जो है वो कभी किसी गलत निगाह से औरत को नहीं देखेगा। लेकिन ये औरतों के लिए फतवे जारी करने से बाज नहीं आएंगे कि आप उनके साथ खाना नहीं खाएंगे। अगर खाना साथ नहीं खाएंगे तो क्या जो जिस बात का इन्हें अंदेशा है कि ए, ए, वो कोई इस तरह की मसला पेश ना आए, तो क्या वो चीज़ रिमूव हो जाएगी? परेशानी का हल तब निकलेगा जब ये मुस्लिम पुरुष को टाइट करेंगे कि आप गंदी जहनियत के साथ किसी समारोह में ना जाएं, आप गंदी जहनियत के साथ किसी फैमिली फंक्शन में ना खड़े हों, आप जो है अपनी नजरें नीची करके जाएं, आप जब घर के अंदर दाखिल हो तो दरवाजा को खटखटा करके जाएं। इस तरह के फतवे जारी करिए ना। महिला सशक्तिकरण की बात ये सरकार कर रही है, जो इस फतवा फैक्ट्री को करनी चाहिए थी, जिसका नाम दारुल उलूम है और जिसका काम सिर्फ और सिर्फ फतवे जारी करना रह गया है। महिला सशक्तिकरण की बात इन्होंने नहीं की। स्वच्छता अभियान सरकार चला रही है और जिसका बखान जो है इस्लाम में है, सफ, अपनी सफाई को लेकर के, उसके लिए इन्होंने कोई फतवा जारी नहीं किया। बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ, ये अभियान जो है सरकार को चलाना पड़ा, इसके लिए इन्होंने कोई फतवा जारी नहीं किया। तो इन, इनका मकसद जो है सिर्फ और सिर्फ फतवे जारी कर करके लोगों में एक दहशतगर्दी का माहौल पैदा करना है, खौफ पैदा करना है लोगों के दिलों में कि अगर आपने इन फतवों को नहीं माना तो आप काफिर हो जाएंगे, मुसलमान नहीं रहेंगे। वो है जो एक शरीयत इन्होंने खुद से बना लिया है, जो शरीयत अल्लाह की है उस शरीयत को मानने के लिए कभी लोगों को प्रेशराइज नहीं करते, जो शरीयत इनकी अपनी बनाई हुई है उसको मानने के लिए प्रेशराइज करते हैं। एक्चुअली में काफिर का फतवा इन लोगों के लिए जारी होना चाहिए जो इस तरह से अपने बनाए हुए इस्लाम को मानने के लिए लोगों को मजबूर करते हैं।